नमस्कार friends, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज Static GK का लेक्चर नंबर एट हम कंप्लीट करेंगे और इसमें आपके स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो ट्रॉफी हैं उन्हें हम देखेंगे, क्योंकि स्पोर्ट्स ट्रॉफी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। तो अभी ये पहला पार्ट है और स्पोर्ट ट्रॉफी से ही रिलेटेड दूसरा पार्ट भी आएगा जिसमें हम नेशनल गेम्स भी कंप्लीट करेंगे, ओके, अलग-अलग कंट्रीज़ के। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। उससे पहले अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आएँ तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होते रहें। इस लेक्चर की और हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको पीडीएफ प्राप्त होगा। ओके फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और गूगल प्ले स्टोर से जाके आप Studywithneelam app को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आपको जो सभी फैसिलिटीज़ अलग-अलग ऐप पर मिल रही हैं वो यहाँ एक साथ प्रोवाइड की जा रही हैं। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। पहला गेम है हमारा गोल्फ। गोल्फ से जुड़े हुए तीन हमें कप याद रखना है, Prince of Wales cup, Ryder cup और बाकर कप। ठीक है, देखिए तो ये है प्रिंस ऑफ वेल्स, क्या कर रहे हैं ये गोल्फ खेल रहे हैं। राइडर मतलब राइड करना, तो किसमें बैठकर, इसमें बैठकर राइड किया जाता है, तो राइडर कप। और ये सभी लोग हक्का बक्का हो गए हैं, ठीक है, देखकर कि भाई प्रिंस ऑफ वेल्स ने जीत लिया है। ये सिर्फ आपको याद कराने के लिए मैं इस तरीके से कनेक्ट कर रही हूँ। जब आप इस तरीके से सुन लेंगे तो एग्जाम में जब भी आप देंगे, ठीक है, एग्जाम में, तो दिमाग में आपको ऑटोमेटिकली क्लिक करेगा कि प्रिंस ऑफ वेल्स मतलब प्रिंस ऑफ वेल्स कप का संबंध किससे, गोल्फ से है। और राइडर तो राइड कर रहे थे तो राइडर कप का संबंध गोल्फ से है। और बाकर हक्का बक्का, ठीक है, हक्का बक्का रह गए थे किसको, गोल्फ खेलते हुए देखकर, तो क्या हो गया, बाकर कप। ठीक है, तो इस इमेज से आप ये तीनों कप याद रखेंगे, किससे है, गोल्फ से। रोइंग, रोइंग कप क्या होता है, इस तरीके से होती है रोइंग, तो ये होता है, इसकी ट्रॉफी होती है वेलिंगटन ट्रॉफी। अब एकदम से आप लोग वेलिंगटन सुनते से ही आपके दिमाग में क्लिक करता होगा वेलिंगटन शहर है ना, वेलिंगटन सिटी। तो ये कहाँ पर है, ये न्यूजीलैंड की कैपिटल है, क्या, वेलिंगटन। ओके, और न्यूजीलैंड की लोकेशन आपको याद होगी कि न्यूजीलैंड जो है ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण में है, तो ये क्या है, चारों तरफ से पानी से घिरा है न्यूजीलैंड। ओके, तो ये भी रोइंग क्या करते हैं, पानी में खेलते हैं, ठीक है, पानी में ये गेम होता है, तो वेलिंगटन रोइंग, ठीक है, चारों तरफ से पानी से घिरा होना, रोइंग। बैडमिंटन, बैडमिंटन में दो कप हमें याद रखना है, नारंग कप और चड्डा कप। ठीक है, नारंग कप और चड्डा कप। नारंगी ड्रेस पहनकर और चड्डा पहनकर क्या खेला जाता है, बैडमिंटन खेला जाता है। तो नारंग कप और चड्डा कप का संबंध किस खेल से है, तो बैडमिंटन से है, याद रखिएगा, Narang cup, Chadha cup, badminton. Football देख लेते हैं, फुटबॉल से कौन-कौन से संबंधित है, तो डूरंड कप, ठीक है, डर लगता है भाई फुटबॉल खेलने से, कहीं चोट ना लग जाए। सभी खिलाड़ी बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, धक्का मुक्की होती है तो डुरंड कप। सुब्रतो कप सब्र नहीं होता है यहाँ पर, फटाफट स्फूर्ति के साथ खेलना पड़ता है। संतोष ट्रॉफी और संतोष हमेशा जीतकर आता है, ठीक है। तो देखिए डुरुंड डर लगता है, सुब्रतो सब्र नहीं होता है और संतोष हमेशा जीत के आता है। रोवर्स रोवर्स कप और नेहरू गोल्ड कप, ठीक है। तो रोवर्स यहाँ पर कौन है, ये रोवर से जो खेल रहा है, ठीक है। तो रोवर्स कप और नेहरू गोल्ड कप, नेहरू जी को भी क्या खेलना पसंद था, फुटबॉल खेलना पसंद था, ओके। तो देखिए ध्यान रखिएगा, डर लगता है कि चोट ना लग जाए तो डुरुंड कप, सब्र बहुत कम होता है तो सुब्रतो कप, संतोष हमेशा जीत के आता है संतोष ट्रॉफी, तो ये भी फुटबॉल से है। और रोवर्स जो है ये इसे खेलने का बहुत शौक है और नेहरू जी को क्या पसंद थी, फुटबॉल पसंद थी। तो नेहरू गोल्ड कप का संबंध किससे है, फुटबॉल से है। हॉकी, हॉकी के जादूगर किसे कहा जाता है, मेजर ध्यानचंद को। किसको कहा जाता है, मेजर ध्यानचंद को। तो देखिए भाई यहाँ पर पहले हम देखते हैं कौन कौन से होते हैं। Beighton cup, Dhyan Chand cup, Rangaswamy cup, Aga Khan cup और इंदिरा गोल्ड कप। अब ये यहाँ पर एक लाइन है, इसे आप दो चार बार पढ़ लीजिएगा अच्छे से, तो आप जब हम आगे एमसीक्यूज लगाएंगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी। जैसे बेटा ध्यान से बेटन ध्यानचंद कप, ठीक है, कप है ये, रंगा स्वामी कप, रंग लगाना, आगा खां, ठीक है, आगा लगाना, इस तरीके से याद करना है। आगा खां कप, इंदिरा गांधी कप, ठीक है, या यहाँ लगाने से याद कर सकते हैं या फिर आग से भी याद कर सकते हैं, ठीक है, इंदिरा के घर आग ना लगे, ठीक है। देखिए बेटा ध्यान से रंग लगाना, इंदिरा के घर आग ना लगे। तो तीन को देख लेते हैं अपन, Beighton cup, Dhyan Chand cup, Rangaswamy cup, फिर है यहाँ इंदिरा गांधी गोल्ड कप और आगा खां कप। आई होप याद हो गया होगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्रिकेट, ठीक है, Deodhar trophy, Duleep trophy, Ranji trophy, Irani trophy, Ashes cup, ये ब्रिट-, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया के बीच में क्या होती है, टेस्ट सीरीज होती है ना। सी के नायडू कप, कौन सा कप है, सी के नायडू कप। देखिए सी के तो सी के के नाम में ही क्रिकेट है, ओके, क्रिकेट, तो ये तो आपको याद रहेगी हमेशा, सी के नायडू कप, ये टेस्ट टीम के पहले कप्तान थे भारत के, ओके। अब है देवधर ट्रॉफी, तो देव कपिल देव, देव से क्या याद रखना है, कपिल देव क्या लेकर आए थे 1983 में, पहला विश्व कप जीता था कपिल देव की मेजबानी कप्तानी में, ठीक है। तो ये याद रखना, देव, दिलीप, रणजी, ईरानी और सीके। जब ये चार नाम आपको सुनाई दे, पांच, ठीक है, तो समझ जाना ये क्या ट्रॉफी है क्रिकेट की। इसमें इसलिए दिक्कत नहीं आएगी आपको कि कपिल देव से तो देवधर हो गई, ओके, दिलीप ट्रॉफी तो दिलीप और रणजी, ठीक है, दिलीप जाता है रण में, ठीक है, दिलीप रण, दिलीप रण, रणजी तो कोई नहीं भूल सकता क्योंकि रणजी का जो इतनी ज़्यादा फेमस है ये ट्रॉफी कि आप इसे चाहोगे तो भी नहीं भूल पाओगे रणजी ट्रॉफी को। ओके, ईरानी ट्रॉफी और सी के नायडू हम पढ़ चुके हैं, इनके तो नाम में ही क्रिकेट है, ईरानी और एसेज, एसेज याद रखना ये ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन के बीच टेस्ट क्रिकेट की सीरीज होती है। और ईरानी, ईरानी क्या है? क्रिकेट की रानी, ईरानी क्रिकेट की रानी, ठीक है। चलिए बॉक्सिंग, बॉक्सिंग में होता है किंग्स कप। कौन सा कप मिलता है? Kings cup. देखिए जो जीत जाता है उसे किंग कहते हैं, जो जीत जाता है उसे किंग कहते हैं, तो ये तो इजी है। किंग्स कप का संबंध किससे है? बॉक्सिंग से है। लॉन टेनिस, ठीक है, लॉन टेनिस और डेविस क्या सिमिलर है? एस एस या सा सा सिमिलर है। जब भी सुनो कि डेविस कप बहुत आता है एग्जाम में, इसलिए इंपॉर्टेंट है। डेविस कप का विजेता या डेविस कप किससे संबंधित है? तो लॉन टेनिस से, ठीक है, टेनिस से संबंधित है। किससे? लॉन टेनिस से, Davis tennis, Davis tennis. Weight lifting, weight lifting में है वर्धमान, ठीक है, ताकत चाहिए होती है भाई, किसको उठाने की? भार को उठाने की। वर्धमान, ताकत चाहिए भार को उठाने की, किसमें? Vardhman trophy weight lifting, Vardhman trophy weight lifting. Polo, polo इस तरीके से खेलते हैं पोलो, तो एजरा कप, ठीक है, एजरा, जरा सा भी, ये जरा दिख रहा है, जरा सा भी इंटरेस्ट नहीं है भाई हमें तो, किसमें? पोलो में, हमें मतलब इंडियंस को कोई इंटरेस्ट नहीं है, किसमें? पोलो में, जरा इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है, किसमें? पोलो में। किसमें इंटरेस्ट है तो फिर क्रिकेट में, ठीक है। चलिए तो ये देखिए अब एमसीक्यूज हम करेंगे फटाफट, आप देखिएगा आप लोग कितनी जल्दी सॉल्व करते हो इसे। निम्न में से कौन सी ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित है? ओके, तो क्रिकेट से कौन सी ट्रॉफी संबंधित है? Ashes cup, Australia Britain test series होती है। ओके, याद रखिएगा एसेज। रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? रोवर्स को क्या पसंद है? फुटबॉल। रोवर्स अभी बताया था क्या खेलना पसंद करता है रोवर्स? फुटबॉल खेलना पसंद करता है। निम्नलिखित में से कौन सी ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित नहीं है? अब हमें नहीं है बताना है, क्रिकेट से कौन सी नहीं है। राइडर है तो भाई राइडिंग कौन करता है? गोल्फ वाला बंदा करता है ना। राइडिंग कौन पे होती है? गोल्फ पे होती है। बाकी Ranji cricket, C K Naidu cup cricket और देवधर ट्रॉफी भी क्रिकेट। बहुत अच्छे से आप लोगों को याद हो रहा है।
नेहरू गोल्ड ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो नेहरू गोल्ड ट्रॉफी, अभी हमने सिर्फ एक ही पढ़े थे, नेहरू जी को खेलना क्या पसंद है? फुटबॉल। क्या खेलना पसंद है नेहरू जी को? फुटबॉल। तो ये आप याद रखेंगे, नेहरू गोल्ड ट्रॉफी किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है। आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो बेटन, बेटा ध्यान से क्या करना है, रंग लगाना, इंदिरा के घर में आग ना लगे, तो क्या हो जाएगा? हॉकी। ठीक है, hockey, Aga Khan cup hockey. C K Naidu cup किस खेल से संबंधित है? अभी बताया मैंने, नाम में ही क्या आ गया, सी के क्रिकेट। किससे हो जाएगी? सी के नायडू क्रिकेट से रिलेटेड है। डेविस, ठीक है, डेविस टेनिस, डेविस टेनिस, कौन सा टेनिस? Lawn tennis. ओके, अब टेबल टेनिस हो तो उसमें आप कंफ्यूज मत होना है ना, इतनी माइनर मिस्टेक नहीं करनी है हमने, हम लोगों को। डेविस लॉन टेनिस, ठीक है, Davis lawn tennis. Durand cup किस खेल से संबंधित है? भाई डर लगता है चोट ना लग जाए, किस गेम को खेलते समय? फुटबॉल को खेलते समय। Durand cup football. Prince of Wales कौन खेलते हैं गोल्फ? प्रिंस खेलते हैं। Okay, Prince of Wales cup football, sorry golf. बेटा ध्यान से रंग लगाना, तो Beighton cup hockey, Beighton cup hockey. Wellington trophy, अब तो आपके दिमाग में जरूर क्लिक कर दिया, कर गया होगा कि वेलिंगटन पानी से घिरा हुआ है और न्यूजीलैंड की कैपिटल है और न्यूजीलैंड भी चारों तरफ से पानी से घिरा है, तो Wellington rowing, Wellington rowing. Ezra cup, Ezra जरा, जरा सा भी इंटरेस्ट नहीं है किसमें? पोलो में। Ezra cup polo. Ryder cup किस खेल के लिए प्रसिद्ध है? राइडिंग कर रहे हैं, ठीक है, किसको खेलते हुए? गोल्फ को खेलते हुए। Ryder cup golf, Ryder cup golf. Ranji trophy cricket, Ranji trophy cricket. Subroto सब्र नहीं होता, सुब्रतो सब्र नहीं होता फुटबॉल, सुब्रतो सब्र नहीं होता फुटबॉल। निम्नलिखित में से किस कप या ट्रॉफी का संबंध लॉन टेनिस से है? फिर घुमा के पूछ लिया, ओके, तो लॉन टेनिस डेविस। साउंड पकड़ा कीजिए कुछ शब्दों का, ओके, साउंड भी अगर आप पकड़ते हैं या, अ, रिदम पकड़ लेते हैं आप उसकी, तो वो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। Tennis Davis, tennis Davis, okay, lawn tennis Davis cup.
संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? संतोष और रोवर्स दोनों को क्या खेलना पसंद है? Football. Santosh Rovers football. Vardhman trophy weight lifting को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? वेट लिफ्टिंग को हिंदी में बोलते हैं भारोत्तोलन, ठीक है, भारोत्तोलन बोला जाता है। तो वर्धमान, ठीक है, बहुत भार उठाना पड़ता है वेट लिफ्टिंग में, तो वर्धमान भारोत्तोलन। रंगा स्वामी, बेटा ध्यान से रंग लगाना, इंदिरा के घर आग ना लगे। रंगा स्वामी हॉकी, किससे है? हॉकी से। भारत की सबसे पुरानी हॉकी टूर्नामेंट निम्न में से कौन सा है? अब यहाँ पर अलग ही आपको बता दिया है हॉकी टूर्नामेंट। तो बेटा, जो बेटा ध्यान से रंग लगाना, तो बेटन कप है सबसे पुराना हॉकी टूर्नामेंट। कौन सा है? बेटन कप, अच्छे से याद रखिए। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा स्पोर्ट ट्रॉफी का पार्ट वन। आई होप आपको पसंद आया होगा और वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। और अगर वीडियो हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक कीजिए और एक शेयर तो बनता है, शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thanks for watching and take care.